तो चलिए स्वागत है आप सभी का DQ Guru टीटोरियल का इस special session में जहां पे हम टॉपस से बात करते हैं, कुछ बच्चों से हम बात करेंगे जो J.R.F. qualify किये हैं इस बार और आज के इस series में हमारे साथ हैं फातिमा जी जिन्होंने management subject से इस बार J.R.F. qualify किया है, ना सिर्फ J.R.F qualify किया है, बलकि UGC net paper 1 में 35 questions सही किये हैं, जो कि बहुत सारी students का dream होता है, कि अगर जैदी हम 35 questions सही कर लें, तो कहीं न कहीं हमारा J.R.F. हो जाएगा, आज हम बात करेंगे फातिमा जी से, फातिमा जी सबसे पहले आप अपने बारे में बताईए, अपना introduction दीजे मैं लखनाओ से बिलॉंग करती हूँ, मैंने bachelor of commerce किया है, अबर गल्स PG college से, and then मैंने MBA किया वा है, finance and marketing से, ओके तो आपका subject management था राइट, जी जी सर management, पातिमा ये आपका कौन सा attempt था, सर ये मेरा first attempt था, और सर मैंने साथ में, जी जी अच्छी बहुत अच्छी बाइट, पहला अटेम्ट में आपने जे आरेफ कौलिफाइट रिया, राइट? जी सर, जी सर, और सर मैं साथ में MBA भी कर रही थी, थर्ड और फोर्थ सेमेस्टर से मैं सर प्रिपरेशन कर रही थी, नेट की हाँ सर, MBA मेरा हो गया सर, MBA में मेरे सर, जी जी, MBA भी सर मेरे लास सेमेस्टर में 88 परसंट आय थे, और सर जे आरेफ भी हो गया, बहुत अच्छी बात है, पातिमा आप मुझे बताइए ये, कि आपने किस तरीका का स्ट्रेटिजी का पालन किया, कि इस तरीके से आपने स्ट्रेटिजी बनाया था एक्जाम के लिए, या अपने पहली बार में जे आरेफ कॉलिफाई कर लिए, सर मेरा शेडियूल बहुत ठीक्स था, कि मैंने सर डेली टारगेट से अपने सेट कर लिए थे, सर सबसे पहले जो we go we absolutely तरी टारग शिलेबस तरीयो के और श्लेबस का लिए जिनसे मुझे अएड़ना गलागे कैसे करना एफ पिर मैंने सरडेले खर्जेबसर पेपर है, सर जिनसेी ह्यवत रजिए गर थे इजान लिए पेपर उठाई तो सर यही प्रीज्सरा ऑच्स एे ले लिए तो स कोई भी सर नहीं कर पाएगा सर फिर मैंने सर प्रीवियस यर पेपर को स्टड़ी करना शुरू किया सर उसके जो जो टॉपिक साय चुके थे सर पहले किस तरह के पैटन क्या था क्या ट्रेंड चर लिया था सर मैंने वो अनलाइस किया धिर धिरे सर मुझे मतलब समझ में आने मुझे लगता था कि साइद में वान में कर लूँंगी लेकिन फेपर टू मेरे लिए बहुत बड़ा चैलेंज था सर पीपर्ट सु को टै पर बहुत सारे बच्चे जानना चाहते हैं कि यारफ पास करने वाले बच्चे दिन में कितने गंटा पड़ते हैं, आपने कितना गंटा पड़ाई किया था। जब मैं इनिशियल देज में पड़ती थी तो सर मैं पड़ती थी अरांड पोर तु फाइवर्स चार पास घंटे सर मैं रोज देती थी और जैसे यर से फिर एक्जाम और अर करीब आता गया जब एक्जाम ताइन लगा तो सर वह मेरे पाथ से फिर सर आट नो घंटे हो जाते अब मुझे आप यह बताईए कि इस प्रिप्रेशन के दौरां जो ओनलाइन कंटेंट्स हैं चाहे वो गूगल के पीडिया फॉर्वेंट में पड़ा हुआ हो चाहे यूट्यूब के वीडियो सो यह सारे कितना इंपॉर्टन्ट रोल प्ले करता है जी सरथ काफी इंपॉर्टन डोल प्लेस आज़ करता है सर अज कल तो फ्री में भी कुछ प्रॉइट किया जाता है तर उसके मार्धियम से सर हम लोग उसे उसे चाहकर सक्षप रिक जाता है जो भी कंटेंट किया जाता है तर उसके द्वारा हम लोग कर सकते प्राइब क्ठ साही कंटेंट है जो आप सर हर किसी को मतलब अलग-अलग कंटेंट नहीं समझ में आता तो सर आप अपनी अबिलिटी के अकॉर्डिंग सेलेक्ट कर लिए कि कौन से आपको सही लग रहा फिर उस हिसाफ से आप उसको सुटेब्ली सेलेक्ट कर सकते हैं जिसके द्वार आप सवाल का जवाब दीजे बहुत सारे बच्चे चाहते हैं कि वो भी थार्टी फाइट पोस्टन यूजी सीनट पेपर बन में सही करें तो इसके लिए आपने कौन-कौन से यूनिट्स को टार्गेट किया था और किस तरीके से प्रिप्रेशन किया इसका सर मैंने जो आठ यूनिट्स थे सर उनको बहुत तगरा सर मैं बताती हो सर टीचिंग रिशर्ट ऑई सीटी कम्यूनिकेशन सर इनको तो मैंने बहुत टार्गेट किया था बहुत सॉलिड तरीके से इड को पढ़ा था और आरसी सर आरसी बहुत स्कोरिंग हैं सर लेकिन आरस किस टाइप के कोस्टें आते हैं क्या होता है मतलब प्रिवियस एर पेपर कोस्टेंज मैं के देखके गई थी अच्छा और डियाई के प्रिप्रेशन आपने कैसे किया तो यूट्यूब की विडियो देखे थे सर उनसे मुझे काफी हैं ती जरुद पता सब्सक्राइब तो आपका प्रैक्टिस चाहता था रेगूलर प्रैक्टिस चाहिए उसके बेसिक्स जो है सर आप क्लियर करें तो स प्रैक्टिस करेंगे उतना आप सही कर सकते हैं कि आगे जो बच्चे एक्जाम देने वाले हैं उसके लिए आप क्या टेप्स देंगे वो क्या करें कि वो भी आपकी तरह JRF क्वालिफाय करने के लिए सर उन लोगों को सर रेगूलरिटी आनी चीए सर जब वो लोग पढ़े तो सर इंट्रेस्ट चे पढ़े सर उसमें इंट्रेस्ट जवेलब करें सर बुक से थोड़ा सा फ्रेंडली हो जाए हां उन लोग ऐसा नहीं कि एक दिन करा फिर दूसरे दिन छोड़ दिया तो नहीं हो पाएगा इसे मेरा चलिए ओके फातिमा जी बहुत बहुत धन्यवाद आपने लगवलों सभी सवालों का जवाब बहुत बहुत बहुतर तरीके से दिया उपेद करेंगे जिए सर मैं एक बात कहना चा आते हैं तो सर मैं वाला वीडियो देखे गई थी सर मुझे इतना मोटिवेशन पील हुआ था कि सर आपने जब बोला था कि हाँ यहीं से आतुल सर मैं वो करके गई थी वाले कोश्टन बिल्कुल चलिए उमीद करते हैं कि आगे जो बच्चे एक्जाम देंगे उसको आपक आप सहायर प्रफापत बनें जीवन में जो चाहें सब कुछ आपराप्त करें बहुत-बहुत सुपकारना है आपको बहुत-बहुत सर अइसे पढ़े कि यह उनका लास्ट अटेम्ट है उनको ऐसे पढ़ना चाहिए यह इस एक्जाम के लिए कि उनका यह लास्ट हर विक्ति के लिए चलिए बहुत-बहुत धन्यवाद फातिमा जी